अंदर जिसका नंबर है MH14DA5769 ये गाड़ी के अंदर कुछ गुमनाम लोग थे जो मुझे ट्रेस कर रहे थे मेरे उपर ट्रैप लगा के रखे थे ये गाड़ी को मुंबई पुलिस ट्रैफिक पुलिस के अंदर पूरा इसको देख सकती है ये गाड़ी के अंदर मोहिन शेक क के पास एक रिवॉल्वर था मेरी सिक्योरिटी ने जैसे उसको पकड़ा वैसे वो लोग गाड़ी से भागे उसी रात मुंबई पुलिस के चलान वालों ने रैस ड्राइविंग में इनके उपर चलान भी गाड़ीयों पे कटा अलग-अलग ट्रैफिक पुलिस टेशन के अ अच्चिन काम ले करके जो भी यह सक्स है उसने आगे जाके किदर वीडियो बनाया जिसमें उन्होंने मान्य उपमुक्य मंतरी जी का नाम लिया उन्होंने अलग-अलग आरोप लगाए कि मैं वहां पे गाली ग्लोच कर रहा था मैंने पुलिस के साथ धक्का मुक्य की पु अंजे राउत जो सलीम जावेत की स्टोरी बनाने में बहुत मशूर है सबको यह पता है उन्होंने सुबा सुबा उसकी वीडियो ट्वीट की एक पत्रक देविन फटनविस साब के नाम पे लिखा मुंबई सीपी के नाम पे लिखा जिसमें अनेक आरोप उन्होंने मेरे प मुंग की खाई मैं पहले भी मुंबई पुलिस को बोल चुका हूं पहले भी पत्रक लिख चुका हूं कि मेरे उपर जान से मारने का बहुत बार प्रयास पहले भी किया गया है मातोशरी के बाहर भी हुआ बार बार सोशल मीडिया और अनेक मीडियाओं के माध्यम से मेरे और मेरे परिवार को धमकिया पहले भी काफी दी गई दस दिन पहले खुले आम नाकपूर में नितिन देशमुग जो आमदार है उसने भी मुझे जान से मानने की धमकी दी की पुलिस प्रोटेक्शन हटाओ फिर इसको हम दूद का दूद पानी का पानी कर देंगे कैसे ये जिंदा रहता है वो वीडियो आप सबके पास भी मौझुद होगा जो मैंने जॉइन सीपी मुंबई को भी फॉरवर्ड किया था परसो की घटना भी एक ट्रैप था हाँ मैं मेरी गलती मानता हूं कि मुझे दो बजे वहाँ पर नहीं जाना चाहिए था लेकिन ये घाट को पर के चेंबुर के और बहार के लड़के बैंडरा में उस राद को ये अंजान गाड़ी जो दिखती है कि गाड़ी भी सही है कि चोरी की है ये भी पता नहीं इस तरह के आम्स लेकर वहाँ पर वो क्या कर रहे थे और उस समय वो बाहर एकदम से मेरे को देख कर अंदर आके इतना जो तमाशा किया उनके क्या इंटेंशन थे मुंबई पुलिस को इसकी पूरी जाज करनी चाहिए संजे राउत हमेशा क्यों पिच्चर में आकर जब भी इस तरह का नरेटिव सेट करकर इस तरह की स्टोरिया बना कर और उनका इन लड़कों के साथ क्या संबंध है ये भी लोगों के सामने आना चाहिए ये भी जाज क विशे है दूसरा विशे इस तरह की राजनीती मीडिया में वन साइट स्टोरी देकर रेस्टोरेंट को डांस बार बोल कर अनेक महिलाओं के साथ डांस में कर रहा था ड्रक कर रहा था दारू पी रहा था ये आरोप पहले भी लगते आए लेकिन बिना कोई पुकता सबूत के इस तरह का नरेटिव सेट करना ये मुझे लगता है संजे राउत अपना मांसिग संतुलन खो बैठे हैं जेल से आने के बाद यहां तो पागल हो चुके हैं यहां तो उनको एक साइकेट्रिस की डॉक्टर की जरूरत है मैं यह सब मीडिया के माध्यम से मैं सीधा बताना चाहता हूँ अगर इस तरह का राजकरण नीजी जिंदगी के अंदर कोई अपनी धरम पत्नी के साथ है उसको इस तरह बदनाम करने का अगर राजकरण महराश्ट में चालू करने का प्रेतन करेंगे तो मैंने जब वीडि धमकी समझ लो चेतावनी समझ लो या जो समझना है वो समझ लो तेजस ठाकरे अधिट ठाकरे मैं नाम लेके बता रहा हूं कोविड में जब 10 बजे का कानून था किस तरह से वल्ली पे 11-11-12 बजे धमकी देकर रेश्टरेंट खुला कर बिना बिल दिये वहाँ पर दारू पीते थे और खाना खाते थे और बिल मांगने पर वहाँ पे मु वीडियो अप्रूफ दे सकता हूं मीडिया को यह वल्ली का रेश्टरेंट है कोविड के समय में रात को 11-11 बजे का जीस्टी पेड बिल है जिसके अंदर तेजस ठाकरे का नाम भी है किस तरह रेश्टरेंट को खुला कर धमकी देकर यह उनका वीडियो है यह उनका वीडि किस तरह से वो रात को रेश्टरेंट खुला कर धमकी देकर भाई का वहाँ पे MLA और पिताजी मुख्यमंतरी है इस तरह का जिस तरह से वेवार करते थे यह तो एक वीडियो है ऐसे इनके नहीं मेरे पास ऐसे कही लोगों के वीडियो है वो क्या-क्या करते हैं कौन-कौन स वुतरूंगा तो मुई दिखाने के लाइक यह कोई नहीं रहेंगे संजे राउत कौन से होटल में जाकर फ्रीका खाते हैं और क्या क्या करते हैं, ग्रेंड हयात में, अगर मैं बताना चालू करूं, और आरे के बंगले में क्या करते हैं, कौन इनका बिल चुकाता है, तो संजे राउत मू दिखाने के लायक नहीं रहेंगे. मेरा ये मीडिया से दर्ख्वास्ते मीडिया के माध्यम से इस तरह के घटिया आरोप, घटिया राजनीती, घटिया स्तर, महा विकास अगारी के निताओं को बंद करना चाहिए आपको आरोप लगाना है, आप मेरा घर तोड़ने को आए, आपने मेरे पर जूटे केस किये, 57-57 जूटे मेरे उपर केसेज और नोटेसेज भेज़े आपने पिष्टी सरकार में, कोई भी एक आरोप आप सिद्ध नहीं कर पाए आरियन खान से लेकर अभी तक अगर तुमारी सरकार गिरने का तुमको दुख है, तो ये दुख तुमारे पास रखो, तुमारी और क्या-क्या सरक जाएगा तुमको मालूम नहीं पड़ेगा, क्योंकि तुम तुमारी आइडोलोजी खो चुके हो, किस बात का गुस्ता सही वीडियो के साथ करो, और सही तक्तों के साथ करो, मैं ज्यादा नहीं बोलूँगा, मेरी मुंबई पुलिस से ये दर्खवास है, कि जिस तरह से ये पूरी घटना हुई, ये लड़के जो वहाँ पे थे, जो अपने आपको सचिन कामले बताता है, उसके उपर अनेक केस केसिज भी मुंबई में रजिस्टर हैं, मुंबई पुलिस में पुलिस वालों से मारपीड करने के केसिज, गवर्मन्न अधिकारियों को मानने के केसिज, चल रहे हैं, कल भी उसकी एक देट कोट में हैं, जो खुद इस चीज का आरोपी है, वो मुझ पे आरोप लगा रहा है, यह खुद में एक उसकी क्रेडिबिल्टी की बात है, और धाई बजे निकल कर अगर तुम देख रहे थे कि मैं पुलिस वालों से मारपीड कर रहा था तो उसकी वीडियो क्यों नहीं ली, मैं वहाँ पे बैठा हूँ, इतने आरोप लगा दी, उसके क्या पिच्चर और क्या पुरूफ है, शाड़े तीन बजे निकल कर इतनी जूटी टाइमस ओफ इंडिया में आज जिस तरह की स्टोरी आई, जिस तरह का मेरा करेक्टर एक्सिनेशन और मेरी फैमिली का एक्सिनेशन करने की एक तरफ की एक लेटर के उपर संजे राउत, जो संजे राउत मेर को पिछले प्रेस कॉंफरेंस करके कितने आरोप लगाते आए, 12,000 करोड क्या-क्या आरोप आज तक लगाते है, कुछ भी साबित नहीं कर पाए, ऐसे सक्ष जिसकी ने आज तक बाप बेटे जेल जाएंगे, खुद जेल चला गया, मैं बोलता था सलीम जावेद जाएंगे इतना बड़ा खुलासा करूंगा कि पूरा महराष्ट देखेगा, बहुत-बहुत धन्यवाद, भारत माता कीजे, बंदे मातरा जावेद कर देखेगा, बंदे माराष्ट को पता है, जावेद को ने सलीम कहा है और जावेद कहां था, सबको पता है, दोनों का मिलन कराया था, और इन दोनों का मिलन दुबारा होगा मैं आगा ने बताउंगा, क्या है मेरे पास बताउंगा यह वीडियो दो हजार इग्यस रात को 11 बजे 4 सप्टेंबर 2021 का है जब कोवीड के रिस्टिक्शन्स थे 10 बजे तक रेश्टुएंट चलने की पर्मिशन थी धमका कर रेश्टुएंट को खुलाए रखा उसका ये वीडियो है पूरे पूरूफ के साथ एक वीडियो नहीं मेरे पास ऐसे हजारों वीडियो स सबके सपुत्र सपुत्रियों के हैं लेकिन मैं ऐसा काम नहीं करता मेरे चरितर में किसी के फैमिली में जाने का नहीं है लेकिन अगर तुम मेरे को छेड़ोगे तो मैं छोडूँगा नहीं अगर जूती स्टोरी मेरे पे लेके आओगे तो मैं तुम्हारा असली दड़पन दिखाऊंगा तुम आज तक कुछ प्रूफ नहीं कर पाए सिर्फ जूटे पत्रक है मैं तुमको प्रूफ फेक्ट्स और फिगर्स के साथ सब मीडिया के सामने रखूंगा यह तो एक सेंपल है कुछ नहीं है सिर्फ एक 11 बजे का वीडियो है कि बाप के नाम पे धमका के कि म सब्सक्राइब करना है तो मेरे पास जितना डाटा मसाला है किसके बारे में किदर है कौन कौन सा पॉडल लाली लगाता है अगर दिखाना चालो हो जाओंगा तो घर से बाहन नहीं निकलोगे मुझे किसी के बारे में कुछ बोलना नहीं है मेरा सिंपल इतना बोलने भाई साब कि इस तरह का राजकरण संजे राउत पे मानिय शरत पवार साब जो महराज के सबसे बड़े दिग्ज लीडर है मैं भी बहुत इज़त करता हूं उद्धर ठाकरे जी जो शिरी और जी तो वैसे रहेगा कि इस तरह के इस पौ-पट के उपर लगाम लगाओ और पोपर को तुमको पर को बुलवाना है तो पोपर को पहले मसाला दो पोपर को पहले फैक्ट एंड फिगर दो तो हमको भी मज़ा आएगा इस पौपट से लड़ने पर जूटी जूटी श्टोरी लेक जाना चीथा हाथ जोड के मैं दो बजे निकला उसकी माफी चाहता हूँ कि देड़ बजे मुझे घर आना चीथा मेरे दोस्तका जनमनिंता मैं रुका मेरी गलती ए यह गलती को वही भाषा सुनाऊंगा मेरे को तेरी भाषा में जवाब देना आता है लेकिन मैं मर्यादा रखता हूं तो मर्यादा को मेंटेन रखा जाए और सब लोग मुंबई में महराश्ट में राजकरण में मर्यादा को मेंटेन रखे पिछले चार साल में संजे राउद में सब मर्य तोड़ी है लेकिन ये बिलो दा बेल्ट बिल्कुल अच्छी बात नहीं है कि नितेश राने को एक जिम्यदारी दी गई है कि अगर आप बेज़ेपी के निताब पुलोगे तो अगर अधित राकरे बोलेगे संजे राहुत कहां के संपादक है वो संपादक है कि संपादक है वो पाते ज्यादा है और उनका मुह पिछवाड़ा भगवान ने एक जैसे ही दिया है तो वह उद्दव ठाकरे जाने और संजे राहुत जाने कि वो कहां से पाते हैं मुह से पाते कि पीछे से पाते हो मेरा का पार्टी के आला नेताओं से बार बार नाम लेकर मुझे जोडते हो तो मेरे को संजे राउत की तरह पार्टी के और नेताओं की जरुवत नहीं है मैं खुद में सक्षम हूँ संजे राउत को उसकी भाषा में हर जगा जवाब देने के लिए मुझे किसी भी पार्टी दल या बड़े नेताओं के नाम की ज़रुवत नहीं है तो यह जिस तरह से जूटे नरेटिव जूटे पत्रक जूटी बाते शंजे राउत करते हैं खृपया करके पोपाड को अपनी लगाम लगाओ मुपे लवंडे को बोलो कि अपनी उकात में रहे मैं किसी के कभी भी परसन आज तक मैंने नहीं बोला लेकिन अगर इस तरह मेरे धरम पत्नी के लिए बोला जाएगा या इस तरह मेरे परिवार के वह बोला जाएगा तो फिर मेरे पास भी सब कुछ है देखिए मैं तो आज तक बिना fact and figure के कभी कुछ बोला ही नहीं मैंने एक IPS बोला वह IPS किदर गया सबको पता है मैं सलीन जावेद बोला किदर गया सबको पता है एक तारीक तीस तारीक बोली तो एक भी तीस सबने देखी तो मेरे पास खुद की यंत्रना है यह बता देता मेरे पास बहुत अच्छी लाइविरी है जैसे आप लोग आपका एन नाई डेटा और आप लोग न्यूस चनल मेंटेन रखते हैं मेरे पास ही बहुत कुछ मेंटेन रहता है वक्त आएगा ज़रूरत पड़ेगी तो ऐसा ऐसा खुलासा करूंगा लोगों को पता चले हैं 2021 का मैं आपको दिखा दिया 23 में कोविड का दिखा दिया तो मेरे उपर आओगे तो मुझे मेरे को डिफेंड करना और मेरे को अपने को बचाना आता है आपको मेरे पर अटैक करना है तो सही आरोप लेके आओ सही चीज लेके आओ जूटे आरोप जूटे नरेटे जूटे फि खड़ा मुडिन से लाइव अपडेट मियोने साथी आता साम टीवी चा सर्व सोशल मीडिया प्लाटपॉर्म ला लाइक, फॉलो आणि सब्सक्राइब करा तस सर्व नोटिफिकेशन साथी बेल आइकॉन प्रेस करायला विशुरू नका